हलो योट्यूब, मॉर्णिंग एपिसोर हाजीर है एक नए वीडियो के साथ गाईज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि जब मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए इस वीडियो में हम लोग टिक टॉक नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में डीपली डिसकस करेंगे और देखेंगे कि इसे किस तरह से मैनेज करते हैं तो उसके लीए सबसे पहले टिक्टॉक अपिN करेंगे अपिन करने के बाद अकाउंट मे आएंगे अकाउंट मे आने के बाद यहां पर त्रीलिट्ल आइकन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यह ओप्शिन आपको दिख रहा होगा flush Notification इसपे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको तीन options दिये गए है अगर आपके new fans बनते हैं और अगर आपको उसका notification चाहिए कि जितनी बार भी आपके new fans जो भी आपको follow कर रहे हैं उसका notification आपको मिले तो इसे यहाँ से enable कर दीजे अगर आपको नहीं चाहिए कि नहीं बार बार कोई आपको follow कर रहा है तो आपको वो notification आता रहे तो उसे यहाँ से disable कर दीजे तो यहाँ की मर्जी है आप यहाँ से enable भी कर सकते हैं disable भी कर सकते हैं उसके बाद आगे भरते हैं तो यहाँ पे यह नीचे में देखिए आपने जो video डाला है उस पे जो likes मिलते हैं तो आपको उसकी notification अगर चाहिए मतलब जितने सारे लोग उसे like कर रहे हैं आपके video को तो आपको notification मिलता रहे तो उसकी अगर notification अगर आपको चाहिए होगी तो आप यहाँ से enable कर दीजे नहीं चाहिए तो इसे यहाँ से disable कर दीजे उसके बाद सबसे last में यहाँ पे new comments अगर आपके video पे new comments आते हैं तो उसके notifications आपको चाहिए कि जितनी बार भी लोग new comments करें आपको notifications मिलते रहें तो आप यहाँ से enable कर दीजे नहीं तो इसे जब आप disable कर दीजेगा तो फिर अगर कोई new comment करेगा तो आपको उसका notification नहीं मिलेगा तो इस तरह से हम TikTok में notification की setting करेंगे अगर आपको TikTok से related और भी वीडियो देखनी हैं तो आप इस eye के icon पे click करके देख सकते हैं उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा guys please like, comment, share and subscribe करना मत भूले आपकी एक like मुझे बहुत motivation देगी वीडियो बनाने के लिए तो please like जरूर कीजे और comment में बताएए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा चली मिलते हैं नए वीडियो के साथ